फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? आपका अपना चैनल Sahil education point में आपका स्वागत है। आज हम लोग बात करेंगे बीए का history subsidiary है, Part-1 का है। यह मॉडल क्वेश्चन यूनिवर्सिटी के द्वारा जारी किया गया है, उसी का आंसर मैं देने की कोशिश के कर रहा हूँ। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, इतिहास एक अध्ययन है। आपका ऑप्शन है अतीत का, समाज का, कानून का, पर्यावरण का। तो इसका सही आंसर है बी, समाज का। दूसरा क्वेश्चन है, रामायण के रचयिता कौन है? आपका ऑप्शन है तुलसीदास, वेद व्यास, वाल्मीकि, रामदास। तो इसका सही आंसर है वाल्मीकि। सी ऑप्शन आपका सही है। तीसरा क्वेश्चन है, पुराणों की संख्या कितनी है? आपका ऑप्शन है पाँच, सात, ग्यारह, अठारह। तो इसका सही आंसर है डी, अठारह। चौथा क्वेश्चन है, राजत तरंगिणी के लेखक कौन है? आपका ऑप्शन है कालिदास, कल्हण, रागदास, बुक्काराम। तो इसका सही आंसर है कल्हण। बी ऑप्शन आपका सही है। पाँच नंबर का क्वेश्चन, द हिस्ट्रीज के लेखक कौन है? आपका ऑप्शन है हेरोडोटस, मेगास्थनीज, प्लिनी, प्लूटार्क। तो इसका सही आंसर है ए, हेरोडोटस। छठा क्वेश्चन, इतिहास का पिता किसे कहा जाता है? आपका ऑप्शन है हेरोडोटस, यूरोपिडस, प्लूटो, प्लिनी। तो इसका सही आंसर है ए, हेरोडोटस। सातवां क्वेश्चन है, किसने कहा कि इतिहास वर्ग संघर्ष की घटना है? आपका ऑप्शन है Karl Marx, Collingwood, E H Carr, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है ए, कार्ल मार्क्स। आठवां क्वेश्चन है, विक्रम संवत कब लागू हुआ? आपका ऑप्शन है अंठावन ईस्वी पूर्व, अठहत्तर ईस्वी पूर्व, संतावन ईस्वी पूर्व, तिहत्तर ईस्वी पूर्व। तो इसका सही आंसर है संतावन ईस्वी पूर्व। सी ऑप्शन आपका सही है। नौ नंबर का क्वेश्चन, शक संवत किस राजा ने शुरू किया? आपका ऑप्शन है अशोक, कनिष्क, हर्ष, समुद्रगुप्त। तो इसका सही आंसर है बी, कनिष्क। दसवां क्वेश्चन, भारत का राष्ट्रीय पंचांग किस पर आधारित है? आपका ऑप्शन है काली संवत, विक्रम संवत, शक संवत, इन उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है सी, शक संवत। ग्यारह नंबर का क्वेश्चन, विक्रम संवत और शक संवत में कितने वर्षों का अंतर है? आपका ऑप्शन है संतावन वर्ष, अठहत्तर वर्ष, एक सौ पैंतीस वर्ष, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है सी, एक सौ पैंतीस वर्ष। बारह नंबर का क्वेश्चन, कार्बन डेटिंग पद्धति के जन्मदाता थे। आपका ऑप्शन है हेरोडोटस, हीगेल, विलार्ड लिबी, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है सी, विलार्ड लिबी।
तेरह नंबर का क्वेश्चन, कार्बन डेटिंग पद्धति का उपयोग किस चीज़ के उम्र निर्धारण में होता है? आपका ऑप्शन है जीवाश्म, ग्रह, चट्टान, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है ए जीवाश्म। चौदह नंबर का क्वेश्चन, कौटिल्य का अर्थशास्त्र संबंधित है। आपका ऑप्शन है अर्थशास्त्र, राजनीति, धार्मिक, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है बी राजनीति। पंद्रह नंबर का क्वेश्चन, कल्हण की पुस्तक का नाम है। आपका ऑप्शन है अर्थशास्त्र, इंडिका, राजतरंगिणी, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है सी राजतरंगिणी। सोलह नंबर का क्वेश्चन, महाभाष्य को किसने लिखा था? आपका ऑप्शन है कौटिल्य, पतंजलि, कालिदास, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है बी पतंजलि। सत्रह नंबर का क्वेश्चन, हर्षचरित के लेखक कौन है? आपका ऑप्शन है कालिदास, वाणभट्ट, वाल्मीकि, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है बी वाणभट्ट। अठारह नंबर का क्वेश्चन, चंदवरदाई ने किस पुस्तक को लिखा है? आपका ऑप्शन है पृथ्वीराज रासो, पृथ्वीराज विजय, परमल रासो, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है ए पृथ्वीराज रासो। उन्नीस नंबर का क्वेश्चन, इनमें से कौन विदेशी यात्री भारत में पहली बार आया था? आपका ऑप्शन है मेगास्थनीज, फाहियान, इत्सिंग, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है ए मेगास्थनीज। बीस नंबर का क्वेश्चन है, अष्टाध्यायी को किसने लिखा था? आपका ऑप्शन है वेदव्यास, पाणिनि, वाल्मीकि, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है बी पाणिनि। इक्कीस नंबर का क्वेश्चन, इब्न बतूता किस देश से आया था? आपका ऑप्शन है मोरक्को, पर्शिया, तुर्की, इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर है ए मोरक्को। बाईस नंबर का क्वेश्चन, कौन चीनी यात्री हर्षवर्धन के समय आया? आपका ऑप्शन है फाहियान, ह्वेनसांग, इत्सिंग, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है बी ह्वेनसांग। तेईस नंबर का क्वेश्चन, भारतीय पुरातत्व का पिता किसे कहा जाता है? आपका ऑप्शन है Alexander Cunningham, James Prinsep, John Marshall, इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर है अलेक्जेंडर कनिंघम। चौबीस नंबर का क्वेश्चन, हड़प्पा सभ्यता की खोज किसने की? आपका ऑप्शन है John Marshall, Dayaram Sahni, R R Banerjee, इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर है बी दयाराम सहनी। पच्चीस नंबर का क्वेश्चन, हड़प्पा सभ्यता की खोज कब हुई? आपका ऑप्शन है उन्नीस सौ एक ईस्वी, उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी, उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी, इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर है बी उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में। छब्बीस नंबर का क्वेश्चन, न्यूमिर न्यूमिस्मेटिक क्या है? आपका ऑप्शन है हस्तलिपि का अध्ययन, सिक्के और धातु का अध्ययन, कॉपर प्लेट का अध्ययन, इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर है बी, सिक्के और धातु का अध्ययन। सत्ताईस नंबर का क्वेश्चन, अशोक के हस्तलिपि को सबसे पहले किसने पढ़ा था? आपका ऑप्शन है John Tower, Harry Smith, James Prinsep, इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर है सी, जेम्स प्रिंसेप। अट्ठाईस नंबर का क्वेश्चन, अशोक का अधिकांश लिपि किस भाषा में है? आपका ऑप्शन है प्राकृत और ब्राह्मी, संस्कृत और प्राकृत, पाली और प्राकृत, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए हमारा जो आंसर मिला है पाली और ब्राह्मी मिला हुआ है, इसीलिए ये आंसर क्वेश्चन को जो मैंने डाउट में डाल दिए हैं, इसका आंसर अगर आपको मिल रहा है तो आप आंसर बताने की ज़रूर कोशिश कीजिएगा कमेंट के द्वारा। उनतीस नंबर का क्वेश्चन, कौन सी लिपि दाहिने से बाईं की ओर लिखी जाती है? आपका ऑप्शन है ब्राह्मी, शारदा, खरोष्ठी, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है सी, खरोष्ठी। दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा? वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबा दें जिससे कि वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। अब हम लोग अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।